नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सारा सच पर। मैं कोमल पवार आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल पर। तो ये बिना किसी देरी के खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं भारत की राजधानी दिल्ली से। दिल्ली में कोविड के केसेस ने रफ्तार पकड़ ली है। एक बार फिर रविवार को 823 नए मामले दर्ज किए गए हैं, जिससे कुल मामलों की संख्या 4000 से ऊपर हो गई है। आपको बता देते हैं कि 15 मार्च से 21 मार्च के भीतर ही इन मामलों ने रफ्तार पकड़ी है और इसी बीच दक्षिण अफ्रीका का जो नया वायरस है वो भी दिल्ली के एक निवासी में पाया गया है और ऐसा कहा जा रहा है कि दिल्ली के लोग बहुत ही बेफिक्र घूम रहे हैं और ये जो उनकी बेफिक्री है ये बहुत से लोगों के लिए हानिकारक साबित हो सकती है। चलते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर के मुताबिक हम बात करने वाले हैं किसान आंदोलन की। जी हाँ, किसान आंदोलन जो कि काफी समय से चलता हुआ आ रहा है, ना ही किसान ना ही सरकार, दोनों ही पक्षों में से किसी ने भी दिल्ली के लोगों को या राज्य को कोई राहत की खबर नहीं दी है। इसी बीच आपको बता देते हैं कि किसानों ने बहुत पहले भारत बंद का ऐलान किया था, जो कि अब 26 मार्च को वो ये ऐसा करने वाले हैं। उनका कहना है कि जिस तरह से हमें लोगों का समर्थन मिल रहा है और उन्होंने साफ साफ कहा है कि दक्षिण के लोगों से हमें ज्यादा समर्थन मिल रहा है और ये दिखाता है कि ये भारत बंद बहुत ही सफल रहने वाला है। उन्होंने कहा है कि वो इस भारत बंद को सफल बनाने के लिए कई राज्यों में महापंचायतें कर रहे हैं, गठन कर रहे हैं और ऐसे कुछ लोग हैं जो दिल्ली मोर्चा में शामिल नहीं हो सकते हैं, लेकिन वो अपने ही स्तर पर वो जिस राज्य में रहते हैं और वहीं पर वो धरना प्रदर्शन करेंगे। किसान नेताओं का कहना है कि 23 मार्च को भगत सिंह जी का शहीदी दिवस है और इसी मौके पर काफी सारे युवा हैं जो इस समर्थन का, इस भारत बंद का हिस्सा बनने वाले हैं। साथ ही साथ उन्होंने महिलाओं से भी अपील की है कि वो अपना योगदान दें, अपनी भागीदारी दें। अब देखते हैं कि किसान आंदोलन कितना सफल रहता है या कितना असफल रहता है। सरकार और पुलिस प्रशासन की भूमिका या दिल्ली वासियों की भूमिका या हर राज्यों की भूमिका इसमें कैसी रहती है। चलते हैं अगली खबर की तरफ। अगर दिल्ली वासियों को पानी मिलने में कोई समस्या है तो वो आधे घंटे में उनकी समस्या दूर की जाएगी, ऐसा डीजेबी ने यानी दिल्ली जल बोर्ड के अधिकारियों ने कहा है। उन्होंने कहा है कि 2021 की गर्मियां हमारे लिए बेहद चुनौतीपूर्ण रहेंगी, क्योंकि हर साल ऐसा देखा गया है कि दिल्ली में पानी की किल्लत हमेशा हो जाती है। लेकिन इसी बीच डीजीबी के अधिकारियों को जो जल सप्लाई करते हैं उनको कहा गया है कि अगर किसी के घर में भी या किसी के एरिया में पानी का सप्लाई ठीक से नहीं आता है तो आधे घंटे के भीतर भीतर वो जो सप्लाई है उसे सही किया जाए और घर घर पानी पहुंचाया जाए। उन्होंने साफ ही ये बात कर दी है कि बेशक से कि हमारा दिल्ली में पानी की नई नेटवर्क सप्लाई बैठ चुकी है, लेकिन इसी के साथ ही पानी की किल्लत भी बढ़ती जा रही है। तो ये दिल्ली जल बोर्ड की तरफ से साफ कर दिया गया है कि वो हर एक के घर में पानी की सुनिश्चितता को तय करेंगे। आइए चलते हैं अगली खबर की तरफ।
अब हम बात करने वाले हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री द्वारा चलाई गई योजना, जिसमें कहा था कि राशन घर घर पहुंचेगा, यानी doorstep delivery of ration scheme. जी हाँ, जिसको केंद्र सरकार ने रोक दिया था ये कहकर कि सारा खर्चा केंद्र सरकार उठाती है और ये योजना किसी भी या कोई भी मुख्यमंत्री इसको बदल नहीं सकता, वो सिस्टम से छेड़छाड़ नहीं कर सकता है। तो इसी बीच केंद्रीय मंत्री ने साफ कर दिया है कि वो इस सिस्टम में किसी भी मुख्यमंत्री को छेड़छाड़ करने नहीं देंगे। तो इसी बीच मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमें क्रेडिट नहीं चाहिए। उनका बड़ा बयान आया, उन्होंने कहा है कि क्रेडिट हमें नहीं चाहिए, हम इस योजना का नाम नहीं बदल रहे हैं, लेकिन जो हम चाहते हैं कि राशन घर घर पहुंचे, लोगों को लाइनों में ना लगना पड़े, वो इसके लिए अब भी वहीं तत्पर है। उन्होंने कहा कि हमें किसी भी चीज से कोई आपत्ति नहीं है, हम अपनी योजना का नाम बदल रहे हैं, लेकिन हम दिल्ली की जनता का भला चाहते हैं। चलते हैं अगली खबर की तरफ। मुख्यमंत्री केजरीवाल ने दिल्ली के लोगों को एक खुशखबरी दी है। उन्होंने कहा है कि अब आठ घंटे नहीं बारह घंटे होगा कोविड वैक्सीनेशन। ये सब उन्होंने दिल्ली की कोविड की जो स्थिति है वो देखते हुए कहा है। उनको ये ज्ञात है कि कोविड के मामले बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। रविवार को 800 से ज्यादा मामले आए हैं और अब कुल मामले 4000 से पार हो चुके हैं। उनका कहना है कि अब से आठ नहीं बारह घंटे वैक्सीनेशन होगा, जिससे अनुमान लगाया गया है कि अब 30 से चालीस हजार लोगों का वैक्सीनेशन नहीं अपितु एक लाख बीस हजार लोगों का वैक्सीनेशन से हो जाएगा और दिल्ली फिर से खिलखिला उठेगी। साथ ही उन्होंने बताया है कि दिल्ली में कुछ ऐसी डिस्पेंसरियां हैं जिसमें कोरोना का वैक्सीनेशन होता है, लेकिन वो अभी बहुत ही कम संख्या में है। केवल 40 से 50 ऐसी डिस्पेंसरी हैं जिनमें कोरोना वैक्सीनेशन होता है, वो उनको बढ़ाने का भी उन्होंने ऐलान किया है। तो साथ ही साथ आपको ये भी बता देते हैं कि दिल्ली में जिस तरह से कोविड के मामले बढ़ रहे हैं वो दिखा रहा है कि दिल्ली के लोग कोरोना को बहुत ही नजरअंदाज तरीके से ले रहे हैं। उनकी जो ये बेफिक्री है वो लोगों के लिए बहुत ही घातक साबित हो सकती है। तो ये थी कुछ बड़ी जानकारियां जिनका जानना आपका बेहद जरूरी था। तो अगर ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, अपने परिवार वालों के साथ इसे बांटें। साथ ही साथ इन खबरों से जुड़ी कोई भी अपडेट आप तक पहुंचती है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं कोमल पवार आपसे फिलहाल विदा लेती हूँ। बने रहिए अच्छी और बड़ी खबरों के लिए सारा सच के साथ। नमस्कार।